Hello friends, good morning, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं skin care, hair care, health care, personality development और हीलिंग से जुड़े टॉपिक्स के बारे में। इस चैनल पर अपलोड होने वाले हर एक वीडियो पर आपका बहुत सारा प्यार आ रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं हमारी स्किन को किस तरह से हम एजलेस बना सकते हैं, मतलब हम अपनी स्किन को किस तरह से अपनी एज को कम दिखा सकते हैं। और हम सभी जानते हैं कि उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक प्रोटीन है जो कि हमारी स्किन को एजलेस दिखाने में हमारी मदद करता है, जिसका नाम है Collagen. सो, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि किस तरह से हम Collagen प्रोटीन को अपनी डाइट के माध्यम से अपने रूटीन के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। सो प्लीज मेक श्योर कि अगर आप इस टॉपिक पे इंटरेस्ट रखते हैं और आप भी जानना चाहते हैं कि हमारे घर में या हमारे घर के आसपास कौन सी ऐसी चीजें अवेलेबल हैं जिनसे हम अपनी स्किन के Collagen के प्रोडक्शन को इंक्रीज कर सकते हैं, सो डेफिनेटली इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आप कुछ स्पेसिफिक चीजों को खा करके अपनी स्किन के अंदर Collagen के प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। सो, अगर हम बात करें Collagen के बारे में तो सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि एग्जैक्टली Collagen होता क्या है। What is collagen? So collagen basically हमारी स्किन के अंदर पाया जाने वाला एक प्रोटीन है जो कि हमारी स्किन को नीचे से बहुत ज्यादा सपोर्ट करता है। जैसे जब हम अपने घरों को बना रहे होते हैं उस समय पर हम अपने घरों की छतों को डालने के लिए नीचे से पिलर्स लगाते हैं। तो जैसे पिलर्स हमारे घर की छत को सपोर्ट करते हैं, बिल्कुल वैसे ही Collagen हमारी स्किन के एक पिलर्स की तरह काम करता है जो हमारी स्किन को टाइट रखने में, हमारी स्किन को एजलेस रखने में और हमारी स्किन को यूथफुल अपीयरेंस देने में हमारी मदद करता है। इसके साथ साथ ये हमारी कार्टिलेज में भी पाया जाता है। कार्टिलेज का मतलब होता है कि हमारे जोड़ों के बीच में जो गद्दी होती है, जो कुशनिंग होती है, उसे भी मजबूत बनाने में Collagen हमारी मदद करता है। तो अगर आपके शरीर में जोड़ों में दर्द रहता है, आपके शरीर के अंदर घुटनों में से कटकट की आवाज आती है, या आपके शरीर के अंदर किसी भी तरह का आपको बॉडी एक रहता है, तो वहां पर Collagen आपको बहुत ज्यादा मदद करता है। इसके अलावा ये आपकी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए और आपके कनेक्टिव टिश्यूज को हेल्दी बनाने के लिए भी बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है।
अब Collagen दिखता किस तरह का है? तो जो Collagen है वो प्रोटीन एक फाइबरस प्रोटीन है, मतलब कि रेशेदार प्रोटीन है जो हमें कुछ इस तरह का दिखाई देता है। जब हम Collagen को मेडिकल साइंस की मदद से, माइक्रोस्कोपिक लेंस की मदद से जब देखते हैं तो Collagen हमें कुछ इस तरह का दिखाई देता है। अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे इस स्लाइड के अंदर तो आपको दिखाई देगा कि जहाँ पर यूथ स्किन है, जहाँ पर यंगर स्किन है और जहाँ पर एजिंग वाली स्किन है, वहाँ पर जब यूथ स्किन है तो वहाँ पर ये Collagen बहुत अच्छा एक स्ट्रॉन्ग पिलर की तरह काम कर रहा है। और जब हम एजिंग स्किन की तरफ देख रहे हैं तो वहाँ पर ये Collagen पिलर जो है ये टूट गया है, जिसकी वजह से हमारी स्किन पे रिंकल्स और फाइन लाइंस आना शुरू हो गए हैं। सो अगर बहुत ज्यादा रिंकल्स आपके चेहरे पर आ गए हैं, बहुत ज्यादा फाइन लाइंस आपके चेहरे पर आ गई हैं, बहुत सारी झुर्रियां आपके चेहरे पर आ गई हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि आपकी स्किन में बहुत सारा जो Collagen है वो डिस्टर्ब हो चुका है। और Collagen को वापस से रीगेन करने के लिए आपको ना सिर्फ बाहर से कुछ खाने की चीजों की जरूरत है, बल्कि आपको आपकी स्किन केयर में अपने रूटीन के अंदर भी एक्सटर्नली भी बहुत सारी चीजों के एप्लीकेशंस करने होंगे जिनसे आप अपनी स्किन के Collagen के प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। सो Collagen हार्ट किन किन चीजों से होता है, मतलब कि कौन सी वो चीजें हैं जिनकी वजह से Collagen हमारी स्किन के अंदर डेप्रिशिएट करता है। सो, तीन मेजर चीजें आती हैं दोस्तों। पहली जो चीज आती है वो आती है सनलाइट, मतलब कि सूरज की जो रोशनी होती है उसकी वजह से हमारी स्किन के अंदर जो Collagen होता है वो बहुत ज्यादा डैमेज हो जाता है। सो, अगर सनलाइट की बात करें तो यहाँ पर हमारी स्किन को सन से प्रोटेक्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है और उसके लिए हमें अपनी स्किन पर प्रॉपर सनस्क्रीन जरूर लगाना चाहिए। दूसरा जो रीजन आता है दोस्तों वो आता है स्मोकिंग। अगर आप धूम्रपान करते हैं, आप बीड़ी सिगरेट पीते हैं, तो उसके धुएँ की वजह से भी और स्किन के अंदर जो कार्बन जा रहा है, बॉडी के अंदर जो कार्बन जा रहा है, उसकी वजह से भी हमारी स्किन के अंदर Collagen का प्रोडक्शन बहुत कम हो जाता है, Collagen टूटने लगता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन बहुत तेजी से बूढ़ी होना शुरू हो जाती है। एंड नंबर तीन जो बहुत बड़ा रीजन है वो हम सब पर लागू होता है, वो आता है अगर हमारे खाने में बहुत ज्यादा शुगर है, बहुत ज्यादा स्टार्च है, बहुत ज्यादा प्रोसेस्ड अगर खाना है, तो उसकी वजह से भी हमारे शरीर की जो स्किन है वो बहुत तेजी से डेप्रिशिएट करती है, क्योंकि Collagen हमारी स्किन में बहुत तेजी से टूटना शुरू हो जाता है। सो बहुत जरूरी है कि अगर हम अपनी स्किन को रिजुविनेट करना चाहते हैं, अपनी स्किन को रिवाइटलाइज करना चाहते हैं, तो जो प्रोसेस्ड शुगर है, मतलब जो सफेद चीनी है, उसे कम से कम खाएँ। उसकी जगह पर मिठास के लिए हम यहाँ पर जो खजूर होते हैं या जो कोकोनट शुगर होती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, वो हमारी स्किन को हेल्दी रखने में भी हमारी मदद करते हैं। अब वो छह चीजें जिनको खाने से हमारी स्किन में Collagen का प्रोडक्शन बढ़ता है। सो, पहली जो चीज आती है दोस्तों वो आता है अंडे का सफेद का हिस्सा, जिसको एग वाइट्स कहा जाता है। एग वाइट के अंदर एक बहुत अच्छा एमिनो एसिड पाया जाता है जिसको प्रोलीन कहते हैं, और ये प्रोलीन क्या करता है, हमारी स्किन के अंदर जाकर के हमारी स्किन के अंदर Collagen के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है। तो अगर आप एक एगिटेरियन हैं, अगर आपके घर में या आप अंडे खाना पसंद करते हैं तो रोज कम से कम दो अंडों का सफेद वाला जो हिस्सा है वो आपको अपने रूटीन में शामिल करना चाहिए। ये शामिल करने से आप कुछ ही महीनों बाद देखोगे कि आपकी स्किन के अंदर आपको इसके बेनिफिट्स मिलना शुरू हो गए हैं। लेकिन कोई भी चीज जो आप अपने खाने पीने में शामिल करते हो, आपको ये ध्यान रखना है कि उसे आपको रूटीन में शामिल करना है। एक दिन या दो दिन लेने से आपको उसका कोई फायदा मिलने वाला नहीं है। दूसरी जो चीज आती है दोस्तों वो आता है टमाटोज, मतलब कि टमाटर। क्योंकि टमाटर में दो विशेष चीजें पाई जाती हैं, पहला होता है लाइकोपीन एंजाइम और दूसरा होता है पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स। तो लाइकोपीन जो एंजाइम है वो हमारी बॉडी के अंदर जाकर के हमारी स्किन के अंदर Collagen के प्रोडक्शन को बढ़ाता है, साथ ही साथ हमारी स्किन को इवन टोन देने में, हमारी स्किन को फेयरनेस देने में और हमारी स्किन के अंदर अगर किसी भी तरह का पिगमेंटेशन है, पिंपल्स हैं, टैनिंग है, सनबर्न है, उन्हें भी खत्म करने में ये हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। सो, बहुत ज़रूरी है टमाटर को अपने रूटीन में ऐड करना। सो, अब हमारा सवाल आता है कि सर हमें कितने टमाटर रोज खाने चाहिए? सो, कम से कम आपको दो मीडियम साइज के जो टमाटर हैं वो रोज खाने चाहिए। और अगर आप ये चाहते हैं कि आपको इसका सबसे ज्यादा बेनिफिट मिले तो इसे आप थोड़े से काले नमक और काली मिर्च के पाउडर के साथ खाइए, क्योंकि काले नमक और काली मिर्च के अंदर बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं जिससे टमाटर का पूरा का पूरा जो Nutrition है वो हमारी बॉडी को मिलना शुरू हो जाता है। सो मीडियम दो साइज के टमाटर हमें जरूर खाने हैं। अगली जो चीज आती है दोस्तों वो आता है सिट्रस फ्रूट। सिट्रस जो फ्रूट मतलब खट्टे फल हम खा सकते हैं। सो खट्टे फलों के अंदर हम टमाटर ले तो ले ही चुके हैं, साथ के साथ हम संतरा ले सकते हैं, नींबू ले सकते हैं, मौसमी ले सकते हैं, कीवी ले सकते हैं, स्ट्रॉबेरी ले सकते हैं। सो इनके अंदर भी बहुत सारा विटामिन सी होता है और विटामिन सी की वजह से हमारी स्किन के अंदर जो Collagen का जो ब्रेकडाउन प्रोसेस चलता है, Collagen का जो टूटने का जो प्रोसेस चलता है वो काफी स्लो हो जाता है। और जब ये प्रोसेस काफी स्लो हो जाता है तो इसकी वजह से हमारी स्किन में रिजुविनेशन आता है, हमारी स्किन जो है बहुत ज्यादा हेल्दी और ग्लोइंग होना शुरू हो जाती है और हमारी स्किन में बहुत सारी फेयरनेस आने लगती है, जो कि हमें बहुत ज्यादा हेल्प करता है हमारी स्किन को रिजुविनेट करने के लिए, हमारी स्किन को रिवाइटलाइज करने के लिए। ठीक है, सो कम से कम 100 ग्राम आपको विटामिन सी या सिट्रस फ्रूट जो है वो अपने रूटीन में जरूर शामिल करने हैं।
अगली जो चीज आती है दोस्तों वो आती है बेरीज, मतलब कि आप अपने खाने के अंदर स्ट्रॉबेरीज है, क्रैनबेरीज है, BLUBERRIES है, डार्क बेरीज है, रसबेरीज है, इनको जरूर शामिल करें। कम से कम पांच-पांच पीस आप इनके जरूर खाएं। अब आपका सवाल आएगा कि सर हिंदुस्तान में हमें फ्रेश बेरीज नहीं मिलती हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, लेकिन अगर आप इन्हें ड्राई फॉर्म में भी लेते हो तो भी ये आपको बहुत अच्छा बेनिफिट देती हैं। लेकिन आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जब भी आप बेरीज खरीदते हो तो आपको शुगर कोटेड नहीं खरीदनी, क्योंकि मैं ये देख रहा हूं कि बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो हमें शुगर कोटेड जो बेरीज होती हैं वो प्रोवाइड कराती हैं, जिसकी वजह से हमारी जो, अ, बेनिफिट्स की जो फ्रिक्वेंसी है, जो बेनिफिट्स जो हमें हमारी स्किन को मिलने चाहिए वो हमारी स्किन को नहीं मिल पाते, जिसकी वजह से हमारी स्किन पे बहुत सारे इश्यूज आना शुरू हो जाते हैं। सो बेरीज खाने का जो सबसे अच्छा समय होता है दोस्तों वो होता है सुबह सुबह। सुबह सुबह अगर आप अपने रूटीन के अंदर पांच बेरीज खा लो, BLUBERRIES एंड पांच CRAN BERRIES खा लो, तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं। मैं भी आपको इन्हें जो मेरे हिसाब से जो अच्छे सोर्सेज हैं वो परचेज करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से जाकर के आप इन्हें इजीली ट्राई कर सकते हो। अगली चीज जो सबसे सस्ती है और सबसे आसान है, जो हमारे घरों में बहुत आसानी से अवेलेबल है, वो आता है गार्लिक, मतलब लहसुन। लहसुन की अगर हम तीन कलियां, जी हाँ दोस्तों ये ध्यान रखना, जो कि बहुत बार बहुत सारे लोग बोलेंगे हम तो एक खा लेते हैं, हम दो खा लेते हैं, लेकिन आप मुझे एक चीज बताओ कि अगर आपको पेट जो है आपका वो दो रोटी से भरता है, कोई आपको खाने पर बुलाए और आपको आधी रोटी दे दे तो आपका पेट नहीं भरता ना। बिल्कुल वैसे ही आपकी बॉडी की हर चीज को लेकर के एक रिक्वायरमेंट होती है। सो, अगर वो रिक्वायरमेंट आपकी पूरी नहीं आप करोगे सो डेफिनेटली वो आपकी स्किन की जो जरूरत है उसको भी पूरा नहीं करेगा। सो, बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप अपने रूटीन के अंदर जो गार्लिक है, जो लहसुन है, वो तीन शामिल करें, तीन कलियां जरूर लें और सुबह सुबह खाली पेट इसे खा लें। जैसे आप उठे, आपने ब्रश किया, आप इसे सुबह सुबह खा लीजिए अच्छे से चबा चबा करके, तो ये आपकी स्किन के अंदर कोलेजन के प्रोडक्शन को बूस्ट करने में आपकी बहुत ज्यादा मदद करता है। अगला जो आता है दोस्तों फूड आइटम, वो आते हैं हमारे बीज। मैं हमेशा कहता हूं कि जो बीज होते हैं वो एक छोटा है लेकिन इतना बड़ा पेड़, इतना बड़ा वृक्ष उसके अंदर समाया हुआ है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। सो बहुत ज्यादा जरूरी है अपने रूटीन के अंदर बीजों को शामिल करना। सो, अगर आप PUMPKIN SEEDS ले रहे हैं, आप SUNFLOWER SEEDS ले रहे हैं, तो उसे आप दिन में कभी भी खा सकते हैं। लेकिन अगर आप CHIA SEEDS खाना चाहते हैं तो उसे आपको रात को भिगोना पड़ेगा और रात को भिगो करके आपको सुबह-सुबह उसे ब्रश करने के तुरंत बाद पी जाना होगा, ताकि आपकी स्किन को उससे बहुत ज्यादा बेनिफिट्स मिले।
क्योंकि बीजों के अंदर बहुत सारी मात्रा में कॉपर होता है, जिसकी वजह से ये हमारी बॉडी के अंदर जमा जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं, जितनी भी जमा गंदगी होती है, वो पूरा बाहर निकाल देता है। तो हमारी स्किन अंदर से रिजुविनेट करने लगती है, हमारी स्किन अंदर से नेचुरल कोलेजन के प्रोडक्शन को बढ़ाने लगती है। सो, बहुत ज़रूरी है अपने रूटीन के अंदर हमें अपने डाइट के अंदर बीजों को शामिल करना। सो, बीज जब भी आप ले रहे हो, आप एक चीज़ ये ध्यान रखना कि हमेशा आप ऑर्गेनिक बीज लो, क्योंकि जितने ज़्यादा आप ऑर्गेनिक बीज लोगे, जितने ज़्यादा आप ऑर्गेनिक सीड्स लोगे, उतना ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए, आपकी स्किन के लिए, अपने स्किन को ज़्यादा से ज़्यादा कोलेजन प्रोडक्शन करने में मदद करने के लिए। सो मेक श्योर कि इन सारी के सारी चीज़ों को अपने रूटीन में ज़रूर शामिल करें। मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो वीडियो कंटेंट जो बहुत ज़्यादा मेहनत से हमने आपके लिए तैयार किया, आपको डेफिनेटली पसंद आया होगा। पसंद आया है और आप अभी तक इस वीडियो के साथ जुड़े हुए हैं लेकिन अभी तक आपने इस परिवार को ज्वाइन नहीं किया है, सो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल के बटन को भी हिट कर दीजिएगा। अगर आप हमें देख रहे हैं फेसबुक इंस्टाग्राम पर तो हमें डेफिनेटली फॉलो कीजिएगा और आपका प्यार आप हमें ऐसे ही देते रहेंगे। एंड आप सबको भी मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से बहुत सारा प्यार। आप अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा ताकि आप अपने आप को हेल्दी बना के रख सकें, फिट बना के रख सकें, क्योंकि आप जितना ज़्यादा हेल्दी होते हैं, आप जितना ज़्यादा फिट होते हैं, उतना ज़्यादा हेल्दी और फिट आप अपने आसपास और अपने परिवार के लोगों को बना सकते हैं। सो डेफिनेटली अपना प्यार इस चैनल को ऐसे ही देते रहिएगा। Thank you so much, bye bye, love you all.